गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में पुलकेशिन सेकंड के बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखिएगा छात्रों, पुलकेशिन सेकंड है ये इतिहास का एक बहुत ही प्रसिद्ध शासक रहा है और पुलकेशिन सेकंड है ये बादामी के चालुक्य वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक था, ठीक है। और ये एक ऐसा शासक है जिसने वर्धन वंश के सबसे महान शासक हर्षवर्धन को पराजित किया था, जिससे इसकी ख्याति बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। तो हमने आपको पहले भी बताया है चालुक्य वंश के बारे में और अभी आपको फिर से हम रिपीट कर देते हैं ताकि आपको वीडियो अच्छे से समझ में आए। तो देखिएगा, दक्षिण में जो राजवंश शासन कर रहा था वह चालुक्य राजवंश था और चालुक्य राजवंश है इसकी तीन शाखाएं थी। कौन कौन सी? वातापी या बादामी के चालुक्य और वेंगी के चालुक्य और कल्याणी के चालुक्य, ठीक है। तो जो वातापी के चालुक्य हैं ये मूल शाखा थी चालुक्यों की, प्रारंभिक जो शाखा थी वो वातापी के चालुक्य थे, ठीक है। और पूर्वी शाखा वेंगी थी और पश्चिमी शाखा कल्याणी थी, ठीक है। अब देखिएगा, हम अभी वातापी के चालुक्यों के बारे में आपको पढ़ा रहे हैं और बाद में हम आपको वेंगी और कल्याणी के चालुक्यों के बारे में भी पढ़ाएंगे। ये टॉपिक बहुत बड़ा है लेकिन एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, अतः आप इसको अच्छे से पढ़िएगा, देखिएगा, सुनिएगा, ठीक है। अब देखिएगा, हमने पहले क्या है कि जो बादामी के चालुक्य शासक हैं उनका जो आ, मतलब जो संस्थापक है वो पुलकेशिन प्रथम था, जो रणराग का पुत्र था, ठीक है। अब क्या है कि रणराग तो एक सामंतीय व्यवस्था में था। अब पुलकेशिन प्रथम है वह क्या करता है कि सामंतों से चालुक्यों को छुटकारा दिलाता है और चालुक्य वंश की स्थापना करता है। फिर जो पुलकेशिन प्रथम है इसके दो पुत्र थे, कीर्तिवर्मन प्रथम और मंगलेश, ठीक है। फिर जो कीर्तिवर्मन प्रथम है वो आता है। अब कीर्तिवर्मन प्रथम है इसके तीन पुत्र थे जिनमें सबसे बड़ा पुलकेशिन सेकंड था। लेकिन जब कीर्तिवर्मन प्रथम की मृत्यु होती है तो वह उस उस समय क्या होता है कि जो पुलकेशिन सेकंड है वह अल्पवयस्क था, तो मजबूरी में वह अपने अपने छोटे भाई मंगलेश को शासक बना देता है, ठीक है। अब देखिएगा जो मंगलेश है वो चालुक्य वंश को काफ़ी विस्तृत करता है, लेकिन पुलकेशिन सेकंड भी बहुत शक्तिशाली शासक होता है। तो इन चाचा भतीजे में लड़ाई हो जाती है और लास्ट में क्या होता है, गृह युद्ध छिड़ जाता है और पुलकेशिन सेकंड है ये मंगलेश को हराकर उसे मार देता है और चालुक्य वंश पे की गद्दी पे ये शासन करता है, ठीक है। इसी के बारे में हम आपको इस वीडियो में पढ़ाएंगे। तो देखिएगा, होता क्या है कि जो चालुक्य वंश है इसके जो उत्तर के साइड में हर्षवर्धन रहता है तथा दक्षिण में जो पल्लव भी होते हैं, तो चालुक्य पल्लव संघर्ष भी अच्छे से होता है, ठीक है। अब जो पुलकेशिन सेकंड है 610 से 642 ईस्वी में शासक रहा था और पुलकेशिन सेकंड है कीर्तिवर्मन प्रथम का पुत्र था। कीर्तिवर्मन प्रथम के तीन पुत्र थे, जिनमें से सबसे बड़ा पुत्र पुलकेशिन सेकंड था, ठीक है। और हमने आपको बताया कि ये अपने चाचा मंगलेश से लड़ाई करता है, चालुक्य राजवंश की गद्दी पर बैठता है। मंगलेश ने पाँच सौ सत्तानवे से छह सौ दस ईस्वी तक शासन किया था। पुलकेशिन सेकंड बादामी के चालुक्य वंश का चौथा एवं सर्वाधिक शक्तिशाली एवं प्रसिद्ध शासक था, ठीक है। और जो पुलकेशिन सेकंड है, इसने सत्ताश्रय श्री पृथ्वीराज वल्लभ महाराज तथा परमेश्वर की उपाधियां भी धारण की थी। पुलकेशिन का जो प्रशस्ति लेख, एहोल प्रशस्ति लेख है, इससे इसके बारे में जानकारी प्राप्त होती है। और इसका जो दरबारी कवि है वह रविकिर्ती था, इसने एहोल प्रशस्ति की रचना की थी। पुलकेशिन सेकंड तथा मंगलेश के मध्य गृह क्लेश छिड़ जाता है। गृह क्लेश का अर्थ क्या होता है? आपसी लड़ाई, ठीक है। अब क्या होता है कि ये जो गृह क्लेश होता है, इसके कारण चालुक्य वंश की शक्ति क्षीण हो गई थी तथा उसके आसपास के जो प्रदेश हैं वो स्वतंत्र होने लगे। जिन प्रदेशों को कीर्तिवर्मन और मंगलेश ने जीता था वो सारे प्रदेश स्वतंत्र हो रहे थे। ऐसी स्थिति को देखकर पुलकेशिन सेकंड वह घबरा जाता है तथा अपने चाचा मंगलेश की हत्या कर देता है। पुलकेशिन सेकंड विंध्याचल के दक्षिण के संपूर्ण दक्षिणी भारत का अधिपति बन गया। उसने अपने विशाल साम्राज्य को दो भागों में बांट दिया था और उसने आधा भाग अपने भाई कृष्ण सॉरी ये आपका है विष्णुवर्धन, इसको दे दिया था। और यह नवगठित राज्य वेंगी का चालुक्य राज्य कहलाया, जिसे हम पूर्वी चालुक्य के नाम से भी जानते हैं। इसके बारे में भी हम आपको आगे पढ़ाएंगे। और जो कल्याणी के चालुक्य थे वो हमने आपको बताया कि वो पश्चिमी चालुक्य कहलाते थे। तो पुलकेशिन सेकंड है, इस पर हर्षवर्धन का हमला हो जाता है। हर्षवर्धन जो वर्धन वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था, जिसके बारे में भी हमने आपको पहले पढ़ाया है, ये उत्तरी भारत में अपने साम्राज्य का विस्तार कर रहा था। तो उत्तरी भारत में साम्राज्य का विस्तार करके वह दक्षिणी भारत पर अधिकार करने की सोचता है। जैसे ही हर्षवर्धन नर्मदा नदी के तट पर आता है, उसकी लड़ाई पुलकेशिन सेकंड से हो जाती है तथा हर्षवर्धन की हार हो जाती है। ऐसा वर्णन हमें एहोल अभिलेख से मिलता है। और इसके बाद होता है पल्लव चालुक्य संघर्ष, ठीक है। तो पल्लव चालुक्य संघर्ष का सूत्रपात भी पुलकेशिन सेकंड के काल से ही होता है। कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि पल्लव चालुक्य संघर्ष का सूत्रपात किस शासक के काल से होता है, पुलकेशिन सेकंड। और पल्लव वंश का शासक इस समय कौन था? महेंद्र वर्मन था। इसी समय पुलकेशिन सेकंड ने पल्लवों की राजधानी, तो पल्लवों की राजधानी कहाँ थी? कांची, इस पर आक्रमण कर दिया था। और पल्लवों के राज्य के जो उत्तरी प्रांत है उन पे अधिकार कर लिया था। पुलकेशिन सेकंड ने पल्लवों पर पहला आक्रमण किया तो उसने कांची के केवल उत्तरी प्रांत को ही अपने अधिकार में किया था। अब पुलकेशिन सेकंड दूसरी बार कांची पर आक्रमण करता है और संपूर्ण कांची पर अपना अधिकार करना चाहता है तथा इस बार कांची का शासक कौन होता है? महेंद्र वर्मन का पुत्र नरसिंह वर्मन प्रथम।
जो एक शक्तिशाली शासक होता है वह अपने पिता की हार का और अपने पिता के अपमान का बदला लेना चाहता है और पुलकेशिन सेकंड को पराजित कर देता है। यहाँ से होता है चालुक्य पल्लव चालुक्य संघर्ष और जो 200 वर्षों तक चलता है। और वेनसांग है वह छह सौ इकतालीस ईस्वी में हर्षवर्धन के दरबार में आया था और उसने इसी समय उसने क्या किया था, वेनसांग ने पुलकेशिन सेकंड के दरबार की यात्रा भी की थी। ठीक है, तो ये हमने आपको स्टोरी बताई पुलकेशिन सेकंड के बारे में और इसे ही हम आपको आगे नोट्स के रूप में पढ़ाएंगे। तो देखिएगा, पढ़ते हैं पुलकेशिन सेकंड का इतिहास। तो देखिएगा, पुलकेशिन द्वितीय कीर्तिवर्मन प्रथम का पुत्र था तथा पुलकेशिन प्रथम इसके दादा थे। तो पुलकेशिन द्वितीय है ये कीर्तिवर्मन प्रथम का पुत्र था और इसके दादा कौन थे? पुलकेशिन प्रथम, जो बादामी के चालुक्य वंश के संस्थापक थे। ठीक है, जिसके बारे में हमने पहले आपको वीडियो दिखाया था। और जो पुलकेशिन सेकंड है इसका शासनकाल 610 से 642 ईस्वी तक था। पुलकेशिन सेकंड ने गृह युद्ध में अपने चाचा मंगलेश पर विजय प्राप्त कर सत्ता पर कब्जा किया था। ठीक है, मंगलेश के बारे में भी हमने आपको पहले वीडियो दिखाया था। और गृह युद्ध क्या होता है, मतलब आपस में झगड़ा, जो घर के अंदर ही लड़ाई करने लग जाते हैं। तो पुलकेशिन सेकंड और मंगलेश मतलब दोनों आपस में लड़ते हैं, इसका फायदा दूसरे लोग उठा लेते हैं, जिससे क्या होता है कि जो सामंत हैं वो भी स्वतंत्र हो जाते हैं, आसपास के जो राज्य हैं वो भी स्वतंत्र हो जाते हैं और स्थिति वो एकदम से खराब हो जाती है। ठीक है, पुलकेशिन सेकंड ने श्री वल्लभ सत्याश्रय, श्री पृथ्वी वल्लभ सत्याश्रय तथा परमेश्वर की उपाधि धारण की थी। अब देखिएगा जो श्री पृथ्वी वल्लभ और सत्याश्रय, तो श्री पृथ्वी वल्लभ और सत्याश्रय ये उपाधियां धारण किसने की थी? पुलकेशिन प्रथम ने भी की थी और कीर्तिवर्मन ने भी की थी, लेकिन इसने इन दोनों उपाधियों को मिला दिया और श्री पृथ्वी वल्लभ सत्याश्रय की उपाधि धारण की और परमेश्वर की उपाधि भी इसने धारण की थी। पुलकेशिन द्वितीय ने कई राजाओं को परास्त किया था, जैसे राष्ट्रकूट शासक गोविंद है, लाट, मालवा तथा भृगुकच्छ के गुजरों को भी इसने हराया था। तो राष्ट्रकूटों के बारे में भी हमने आपको पहले पढ़ाया है। इसने कदम्बों को, मैसूर के गंगों तथा केरल के अलूपों को भी हराया था। इसने कोंकण की राजधानी पुरी पर भी अपना अधिकार जमा लिया था। पुलकेशिन द्वितीय ने चालुक्य शासक महेंद्र वर्मन को हराकर उसकी राजधानी सॉरी पुलकेशिन द्वितीय ने, सॉरी यहाँ पे आएगा आपका चालुक्य की जगह आएगा पल्लव शासक, ओके ये मिस्टेक हो गई हमसे। तो पुलकेशिन द्वितीय ने पल्लव शासक महेंद्र वर्मन को हराकर उसकी राजधानी कांची पर अधिकार कर लिया था। तो पल्लवों की राजधानी कहाँ थी? कांची थी, वहां पर ये अधिकार कर लेता है। और इससे डरकर चेर, चोल, जो पांडे, जो दक्षिण भारत के और भी राजवंश थे, उन्होंने भी पुलकेशिन सेकंड की अधीनता स्वीकार कर ली थी। पुलकेशिन द्वितीय ने कावेरी से लेकर नर्मदा नदी के तट के सभी प्रदेशों पर अपना अधिकार कर लिया तथा अर्थात दक्षिण के बड़े भूभाग पर पुलकेशिन द्वितीय का अधिकार था। अब देखिएगा हर्षवर्धन एवं पुलकेशिन द्वितीय के मध्य युद्ध। तो हर्षवर्धन हमने आपको बताया वर्धन वंश का जो सबसे शक्तिशाली शासक था, उत्तर में इसका राज्य था और इसको इसने पुलकेशिन सेकंड ने हराया था। दक्षिण में अपनी स्थिति मजबूत करने के बाद पुलकेशिन द्वितीय उत्तरी भारत में भी अपनी स्थिति को मजबूत करना चाहता है तथा उत्तर में वर्धन वंश के शक्तिशाली शासक हर्षवर्धन से युद्ध करता है तथा युद्ध में हर्षवर्धन को हरा देता है तथा अपनी विजय के उपलक्ष्य में दक्षिणापथेश्वर तथा परमेश्वर की उपाधि धारण करता है। कौन? पुलकेशिन सेकंड। तो पुलकेशिन सेकंड ने दक्षिणापथेश्वर की उपाधि भी धारण की थी। किस उपलक्ष्य में? पुलकेशिन सेकंड को हराने के उपलक्ष्य में। और इन सब ये जो युद्ध हुआ था पुलकेशिन सेकंड और हर्षवर्धन, इसके बारे में हमें एहोल अभिलेख से पता चलता है। एहोल अभिलेख जो कर्नाटक बीजापुर में स्थित है और ये मतलब पुलकेशिन सेकंड के बारे में जानकारी का सबसे प्रसिद्ध साधन है। और जो एहोल प्रशस्ति, तो प्रशस्ति का मतलब क्या होता है? गुण धर्म का वर्णन करना। तो जो पहले प्राचीन काल में जो भी राजा वगैरह होते थे वो क्या करते थे कि अपने बारे में बताने के, अपनी प्रशंसा के लिए लिखवाते थे या फिर पत्थर पे खुदवाते थे, उसे प्रशस्ति कहा जाता था, ठीक है। तो इसने अपने पुलकेशिन सेकंड ने अपने मतलब कि अपने गुण धर्म आदि का वर्णन करने के लिए एहोल प्रशस्ति लिखवाई थी, जो जिसके रचयिता रविकिर्ती थे, जो जैन थे, और ये संस्कृत भाषा में लिखा गया है। अब देखिएगा होता क्या है कि पुलकेशिन सेकंड है ये हर्षवर्धन को हराता है और अब होता है पल्लव चालुक्य संघर्ष। तो अंत में होता है कि पुलकेशिन द्वितीय जब 642 ईस्वी में पुनः पल्लवों पर आक्रमण करता है तो महेंद्र वर्मन का पुत्र नरसिंहवर्मन प्रथम पुलकेशिन द्वितीय को हरा देता है, ठीक है, और वातापी पर विजय हासिल कर लेता है। इसी युद्ध में पुलकेशिन सेकंड की मृत्यु हो जाती है तथा नरसिंहवर्मन ने वातापी कोंड की उपाधि धारण की थी। तो कई बार हिस्ट्री के जो एग्जाम्स वगैरह होते हैं उनमें कई बार क्वेश्चन आता है कि भाई वातापी कोंड की उपाधि किसने धारण की थी, वो आपका नरसिंहवर्मन प्रथम, और क्यों वो पुलकेशिन सेकंड को हराने की खुशी में और 642 ईस्वी में, ठीक है।
अब देखिएगा कि जो 641 ईस्वी में हर्षवर्धन के दरबार में कौन चीनी यात्री वेनसांग आया था और इसी समय पुलकेशिन सेकंड के दरबार में भी वेनसांग ने इसकी दरबार की यात्रा की थी। कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि चीनी यात्री वेनसांग में किसके काल में आया था, वो हर्षवर्धन और इधर चालुक्य शासक पुलकेशिन सेकंड। और देखिएगा जो पुलकेशिन सेकंड है इसके बारे में ये बात भी महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है कि पुलकेशिन सेकंड है इसका विदेशी शासकों से भी संबंध था। इसने 615 से 26 ईस्वी के लगभग पारस देश के सम्राट भुकरी द्वितीय के दरबार में अपना दूत भेजकर उपहार भेंट किए थे। वेनसांग भी उसके विदेशी संबंधों के बारे में बताता है। ऐसा भी माना जाता है कि ईरानी शासक खुसरो सेकंड उसका परम मित्र था। ठीक है, तो इस वीडियो में हमने पुलकेशिन सेकंड के बारे में आपको बताया। आगे के वीडियो में हमने हम आपको पुलकेशिन द्वितीय की उपलब्धियों, उसके प्रशासन आदि के बारे में भी जानकारी प्रदान करेंगे, जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।